Hello and Welcome Friends, मैं हूँ Mangesh और आप देख रहे हैं Blogging Q&A YouTube Channel So guys, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Media.net के अप्रूवल के बारे में जो की Google AdSense का Best Alternative माना जाता है मेरी जो एक वेबसाइट थी BeautifulHappyBirdayImages.com जो की एक Image website थी उस पर मैंने Media.net के लिए अप्लाई किया था और within 24 hours में मुझे मुझे मीडिया.net का अप्रूवल मिल गया उस website पर तो इस वीडियो में आपको वही बताने वाला हूँ और उससे मुझे काफी सारी चीजे क्लियर भी होई क्या क्या चीजे आपको ध्यान रखनी है वह इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ अपना personal experience तो वीडियो शुरू से लास तक जरू देखे का अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर भी ज़रू कर दिजेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की नहीं वीडियो तो अगर आप देखेंगे यहां पर यह जो है इस पर यहां पर एड्स लगी हुई है यहां पर भी आपको देखने को मिलेगी यहां पर भी एड्स लगी हुई है यह सारे पूरी website पर अभी शिफ मेडिय की ऐड्स लगी हुई है तो यहां पर जो मेरा में टार्गेट था इस website को बनाने का यहां पर इमेज वेबसाइड बनाने का उस पर एड्स अप्रूबल लेका लेकिन मुझे पता है की मैंने अभी तक इस पर इतनी पोस्ट नहीं डाली थी जिन पर मुझे एजली एडसेंस अप्रोवल मिल जाए वह भी मैं आपको दिखाता हूं कि यह जो वेबसाइट है सिर्फ 15 पोस्ट मैंने अभी तक डाली थी और मेरा टार्गेट था कि मैं 20 प्लस पोस्ट डालने के बार एडसेंस के लिए अपल पर मुझे इस पर अप्रोवल मिल गया था अब दोस्तों यहां से मुझे कुछ चीजे पता चली मीडिया डॉट नेट के अप्रोवल के बारे में सबसे पहली चीज जो क्राइटेरिया है वो तो ही कि आपकी वेबसाइट पर जो कंटेंट है वो सारा इंग्लिश में होना च ठीक है दूसरी चीज जो हम सब पहले होता था कि मीडिया डॉट नेट के अप्रोवल के लिए आपकी वेबसाइट पर ट्राफिक जो है यूएस यू के और कैनाड़े से होना चाहिए पर दोस्तों जो मेरा एक्स्पिरेंस है इस वेबसाइट पर इस वेबसाइट का जो में मिल जाएगा補 from ईसेट भीए तो तो अगर आपकी वेबसाइट पर ट्राफिक होना अगर आपकी वेबसाइट पर ट्राफिक है चाहिए, तो दस पोस्त में भी मैंने अगर आपने तेली ग्रूप जोईन केना है यहाँ पर जोईन के लेकर आधा ही बता दिया था कि मुझे मीडिया.net का अप्रूवल मिल गया चीजे थी मैंने सारी बता दिया तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा make sure telegram group को चैनल को जोईन कर लें वहां पर बहुत सारे discussion होता है तो यहां पर आप देखिए 15 पोस्ट है अब मुझे इस वेबसाइट पर AdSense का अप्रूवल मेरा में टार्गेट है AdSense का अप्रूवल तो वह मैं लेने वाला हो जैसे मेरी वेबसाइट पर 20 पोस्ट हो जाएगा इसके बाद में अप्लाय करूंगा उससे पहले नहीं करने वालों क्योंकि पता है उससे पहले अप्रूवल नहीं मिलेगा अब देखो मैंने आपको दिखाए सिर्फ 15 पोस्ट है अब अगर मैं आपको स्टैट्स दिखाओं यह देखो यहाँ पर मुझे डेली का 300-400 ट्रेफिक आता है ओवर्यू में आपको दिखाता हूं पेज आज के 78 है कल के 311 और टोटल इतना है अब यहाँ पर मैं ट्रेफिक ओडियंस आपको दिखाता हूं कहां कहां से यह देखो पूरी वेबसाइट का मेजोरेटी ओफ ओडियंस है इंडिया से ठीक है और मीडिया.net में पहले क्या होता था कि UK, US और कैनेडा से ट्रैफिक होना चाहिए अब यहाँ पर देखो हमारे US से तो ट्रैफिक है लेकिन कै चनेडा या फिर UK या फिर इन सभी जगह से ट्रैफिक नहीं है फिर भी मुझे अप्रूवल मिल गया तो इससे यह चीज़ प्रूव हो जाती है अगर मीडिया.net का आपको अप्रूवल लेना है और आपका ट्रैफिक इंडिया से है और यूनीक कंटेंट है तो भी आपको मिल जाता है तो अगर आपको अप्रूवल नहीं मिल रहा है और आपकी वेबसाइट पर अच्छा खासा ट्रैफिक है यूनीक कंटेंट है तो एक बार मीडिया.net के लिए ट्राय जरूर करें अब मेरे पास अल्रेडी जो मेरी वेबसाइट है ब्लॉगिंग क्यूने डॉट कॉम उस पर पहले से मीडिया.net का अप्रूवल है तो उसी वाले मीडिया.net के अप्रूवल में मैंने यहां पर यह देखो ब्यूटिफुल हैपीबड़डेई मेजी.com इसके लिए अपलाय करा तो यहां पर मीडिया.net में आप जैसे एड्सेंस में होता है कि एक एड्सेंस को शाम को request करी थी और साथ को मुझे यहां पर approval मिल गया within 24 hours लेकिन मुझे यहां पर एक चीज मुझे कोई भी mail नहीं आया कि आपका approval हो गया यह मैंने जैसी 6 को apply करा था तो मुझे उसके बाद भी कोई mail नहीं आया और साथ को जब मैंने दिन में चेक किया तो यह approved यहां प कोई भी mail नहीं आया तो वह हो सकता है इस जैसे क्योंकि मेरा पहले से media.net पे account है तो mail नहीं आया हो बट यहां पर इस चीज की guarantee within 24 hours में मुझे approval मिल गया अब इसके बाद एक जो question काफी लोगों को आता है कि जो media.net की existing ad unit है उन्हीं को आप जो एक बार आपने ad unit create करी है उन् example मैंने यहां पर यह कुछ ad unit blogging की यहने वाली website के लिए बना रखी थी तो यही वाली ads मैंने इस वाली image website जो थी beautiful happy birthday images.com इस पर भी ट्राय करी और इस पर भी यह आपके सामने है प्रूफ आपको यहां पर ad show हो रही है तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको हर website के लिए अलग से create करनी पड़ेंगी ads जो एक बार आपने create कर चुके हैं वही ads आप जो है वहाँ पर जितनी भी website पर अप्रूवल लेंगे उन सभी पर लगा सकते तो आपको दिखेगा यहां पर अभी सिर्फ media.net की ads लगी हुई है तो आपको देखने को मिलेगा हर जगर media.net की ad है अभी website पर अगर आपको जानना है कि image website पर कैसे adsense का approval लेना है तो उसका video मैंने channel पर पहले ही बना रखा है description में उसका link मिल जाएगा वहाँ से जाकर आप check out कर सकते हैं और make sure telegram group को join कर ले अगर वहाँ पर आप कुछ भी query है question है वहाँ पर आप पूछ सकते हैं तो दोस्तों I hope आपको यह video पसंद आई होगी अगर आपकी कोई भी query है अभी भी media.net के approval से related तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं अगर comment section में reply नहीं हो पाता तो आप facebook page instagram या telegram मुझे कहीं पर भी पूछ सकते हैं वहाँ पर मैं almost online रहता हूं सभी के link आपको description में मिल जाएंगे और अगर video पर एक बार media.net का approval देने का try जरू करें अगर आपकी website पर unique content है English content है और traffic है चाहे कहीं से भी traffic हो तो media.net का approval मिल जाएगा proof मैंने आप सभी के सामने दिखा दिया है तो I hope video पसंद आई होगी अगर video पसंद आई तो like और share जरू कर दें और make sure channel को subscribe कर लें ऐसी amazing video देखने के ल कर देखने कर दो हुआ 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 है